Hello friends, welcome to bookless IQ. आज है 9 जनवरी, तो 9 जनवरी से रिलेटेड जितने भी मोस्ट इम्पोर्टेंट current affairs है उनको हम आज पढ़ने वाले हैं। तो बढ़ते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय के द्वारा चालू वित्त वर्ष 2020 से 21 में भारत की जीडीपी में कितने प्रतिशत गिरावट रहने का अनुमान लगाया है? तो इसका सही आंसर होगा 7.7%। तो ये 7.7% है, ये राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय के द्वारा जारी की गई रिपोर्ट है जो कि भारत की जीडीपी में गिरावट रहेगी। और राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय मंत्रालय के मंत्री जो है वो राव इंद्रजीत सिंह हैं। और इस क्वेश्चन के बाद में हम कुछ अदर इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो भी जान लेते हैं कि विश्व बैंक ने ही भारत की इकोनॉमी जो है इसमें 5.4% की वृद्धि का अनुमान है वो लगाया है। और कल हमने पढ़ा था कि ग्लोबल इकोनॉमी प्रोस्पेक्ट रिपोर्ट के अनुसार वित्त वर्ष 2020 से 21 में जो भारत की अर्थव्यवस्था है ये माइनस नौ प्रतिशत घटने का अनुमान लगाया है। और ये जो ग्लोबल इकोनॉमी प्रोस्पेक्ट रिपोर्ट है ये विश्व बैंक के द्वारा जारी की जाती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट है हमारा कि पंजाब नेशनल बैंक ने फिनटेक इनोवेशन सेंटर स्थापित करने के लिए किस संस्था के साथ साझेदारी की है? तो इसका सही आंसर होगा आईआईटी कानपुर। तो आईआईटी कानपुर के साथ ही पंजाब नेशनल बैंक है ये एक फिनटेक इनोवेशन सेंटर है ये स्थापित करने जा रहा है। पंजाब नेशनल बैंक के मुख्यालय है वो नई दिल्ली में स्थित है। पंजाब नेशनल बैंक के सीईओ एस एस मल्लिकार्जुन राव है। और पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना 19 मई अठारह सौ चौरानवे को लाहौर के पाकिस्तान में हुई थी और इसके संस्थापक थे उस टाइम लाला लाजपत राय और राजा हरदयाल सिंह थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि हाल ही में भारतीय मूल के व्यक्ति है जो कि अमेरिका सेना के पहले मुख्य सूचना अधिकारी का पद इन्होंने ग्रहण किया है, उनका नाम क्या है? तो इसका सही आंसर होगा डॉक्टर राज अय्यर। तो डॉक्टर राज अय्यर ये एक भारतीय मूल के व्यक्ति है और इन्होंने अमेरिका में मुख्य सूचना अधिकारी का पद है वो ग्रहण किया है। डॉक्टर राज अय्यर है ये अमेरिका की सेना में मुख्य सूचना अधिकारी का पद है ये ग्रहण किया है। और डॉक्टर राज अय्यर है ये रक्षा विभाग के भारतीय अमेरिकी नागरिक में से सर्वोच्च रैंकिंग पाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में हरियाणा के रेवाड़ी में 306 किलोमीटर लंबे वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर यानी कि डब्ल्यू डी एफ सी का उद्घाटन किसने किया है? तो इसका सही आंसर होगा नरेंद्र सिंह मोदी। तो नरेंद्र मोदी ने ही हरियाणा के रेवाड़ी में स्थित है ये फ्रेट डेडिकेटेड कॉरिडोर का उद्घाटन किया है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर यानी कि 306 किलोमीटर लंबा है ये न्यू रेवाड़ी न्यू मेदार सेक्शन राष्ट्र को समर्पित किया है। अदर इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात करें तो हमने पढ़ा था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से ही आयुष्मान भारत योजना है, इसके तहत ही इन्होंने एक योजना का शुभारंभ किया है, जिस इस योजना का नाम है सेहत योजना। ये जो सेहत योजना है ये इन्होंने जम्मू कश्मीर में शुरू की थी और इसका उद्देश्य केवल ही था कि स्वास्थ्य बीमा कवरेज का विस्तार करना है वहाँ के निवासियों के लिए। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सेहत योजना का पूरा नाम है कि social endeavour for health and telemedicine. किस राज्य सरकार ने मिट्टी और पानी की टेस्टिंग करने के लिए कृषि संजीवनी वैन को हरी झंडी दिखाई है? तो इसका सही आंसर होगा कर्नाटक सरकार। तो कर्नाटक सरकार ने ही राज्य के जो संजीवनी वैन है यानी कि कृषि संजीवनी वैन है इसको हरी झंडी दिखाई है वहाँ की जो मिट्टी है और पानी की टेस्ट के लिए। कर्नाटक के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा है और इन्होंने ये जो कृषि संजीवनी वैन है ये कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में ही इन्होंने शुरू की है। और इस कार्यक्रम का उद्देश्य है कि जो कृषि विकास योजना है उसके तहत कृषि विभाग के द्वारा ये वैन है ये लॉन्च की जाएगी ताकि वहाँ के जो कृषि कार्य है उसको बढ़ावा मिले। और कर्नाटक के राज्यपाल जो है वो वजुभाई वाला है। इस क्वेश्चन से आपको इतनी ही जानकारी मिलती है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट है हमारा, हाल ही में जे के महेश्वरी किस राज्य के उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में शपथ ग्रहण की है? तो इसका सही आंसर होगा सिक्किम। तो सिक्किम राज्य में ही ये जो जे के महेश्वरी है ये उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में शपथ ग्रहण की है। इसके साथ साथ ही फ्रेंड्स हम कुछ अन्य राज्य के जो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश है उनके बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं कि पटना राज्य के जो उच्च न्यायालय के चीफ जस्टिस है ये संजय करोल बने हैं और मेघालय राज्य के जो चीफ जस्टिस है ये विश्वनाथ सोमदार बने हैं और झारखंड के चीफ जस्टिस बने हैं डॉक्टर रवि रंजन और केरल के चीफ जस्टिस बने हैं एस मणि कुमार और आंध्र प्रदेश के चीफ जस्टिस बने हैं अनुरूप कुमार गोस्वामी। ये हमने कल पढ़ा था कि आंध्र प्रदेश के चीफ जस्टिस है वो अरूप कुमार गोस्वामी है। नेक्स्ट है सिक्किम के चीफ जस्टिस बने हैं जे के महेश्वरी और मद्रास के चीफ जस्टिस बने हैं संजीव बनर्जी और मुंबई के चीफ जस्टिस बने हैं दीपांकर दत्त और कर्नाटक के चीफ जस्टिस बने अभय श्रीनिवास और मणिपुर के चीफ जस्टिस बने हैं रामलिंगम सुधाकर और गुजरात के चीफ जस्टिस बने हैं विक्रम नाथ और इलाहाबाद के चीफ जस्टिस बने हैं गोविंद माथुर।
और दिल्ली के चीफ जस्टिस बने हैं धीरू भाई वाल धीरू भाई नारायण। और छत्तीसगढ़ चीफ छत्तीसगढ़ राज्य के चीफ जस्टिस बने हैं पी आर मेनन, कोलकाता के टी बी राधाकृष्णन और गुवाहाटी के सुधांशु धूलिया। और मध्य प्रदेश के चीफ जस्टिस बने हैं मोहम्मद रफ़ीक और तेलंगाना के चीफ जस्टिस बने हैं हिमा कोहली और जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय के चीफ जस्टिस बने हैं पंकज मित्तल। इस क्वेश्चन से आपको इतनी ही जानकारी मिलती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट हमारा कि लद्दाख की भाषा, संस्कृति और भूमि संरक्षण यानी कि उनकी रक्षा के लिए एक समिति का गठन किया गया है। इस समिति का अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर होगा गृह राज्य मंत्री किशन रेड्डी। तो जो गृह राज्य मंत्री किशन रेड्डी है, ये अमित शाह की सलाह पर लद्दाख की जो भाषा है, संस्कृति है और भूमि संरक्षण के लिए एक समिति का गठन किया है। ये रहे गृह राज्य मंत्री किशन रेड्डी। इन्होंने ही लद्दाख की जो भाषा है, संस्कृति है और भूमि संरक्षण के लिए समिति का गठन किया है। इस समिति की अगर बात करें तो यह समिति है वो केंद्र शासित प्रदेश में विकास में जो नागरिक है उनके भागीदारी को सुनिश्चित करेगी और अन्य इस समिति के जो अन्य सदस्य है वो लद्दाख में जो स्वायत्त पहाड़ी विकास परिषद है वहाँ पर केंद्र सरकार और जो लद्दाख प्रशासन में निर्वाचित प्रतिनिधि है वो भी शामिल हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आरबीआई की अध्यक्षता में कॉलेज ऑफ सुपरवाइजर्स का गठन किया गया है, तो इसके अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर होगा एन एस विश्वनाथ। तो एन एस विश्वनाथ जो है ये आरबीआई की अध्यक्षता में कॉलेज ऑफ सुपरवाइजर्स का गठन करेंगे। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन कि पुस्तक राइट अंडर ओवर नोज ये हाल ही में लॉन्च हुई है, इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर होगा आर गिरिधर। तो आर गिरिधर ने ही राइट अंडर योर नोज पुस्तक है ये लिखी है। नेक्स्ट है हमारा कि महाराष्ट्र मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने बायोडाइजेस्टर तकनीक के लिए किस संस्था के साथ समझौता किया है? तो इसका सही आंसर होगा डीआरडीओ। तो डीआरडीओ के साथ ही महाराष्ट्र मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने बायोडाइजेस्टर तकनीक के लिए समझौता किया है। नेक्स्ट है हमारा कि दिव्यांगजन शादी प्रोत्साहन योजना 2021 के किस राज्य की सरकार ने लॉन्च किया है? तो इसका सही आंसर होगा उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश राज्य की सरकार ने ही दिव्यांगजन शादी प्रोत्साहन योजना को शुरू किया है, यानी कि एक दिव्यांग जो व्यक्ति है उसके साथ शादी करने का प्रोत्साहन।
इसके साथ ही हम कुछ अन्य महत्वपूर्ण योजना है वो भी डिस्कस कर लेते हैं। तो आयुष्मान सहकार योजना ये शुरू की है नरेंद्र सिंह तोमर ने। कैश वाउचर स्कीम ये शुरू की है वित्त मंत्री निर्मला सीतारामन ने। और खादी अगरबत्ती आत्मनिर्भर मिशन ये लॉन्च किया है नितिन गडकरी ने। और एक भारत के द्वारा शुरू की गई है बिहार के खगड़िया जिले में गरीब कल्याण रोजगार अभियान, इसको भी आप याद रखें क्योंकि ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और हिमाचल में, हिमाचल प्रदेश में पंचवटी योजना का भी शुभारंभ किया गया है। नेक्स्ट है हमारा कि टेस्ला ने दुनिया का सबसे बड़ा सुपर चार्जर स्टेशन को किस देश में लॉन्च किया है? तो इसका सही आंसर होगा चीन। तो चीन में ही टेस्ला ने दुनिया का सबसे बड़ा सुपर चार्जर स्टेशन है वो लॉन्च करेगी। इसके साथ ही हम कुछ सामान्य ज्ञान के क्वेश्चंस है वो भी हम डिस्कस कर लेते हैं कि मौलिक अधिकार की जो परिभाषा है इससे संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा अनुच्छेद बारह। तो अनुच्छेद बारह है ये परिभाषा से संबंधित है। और कानून से पहले समानता से संबंधित अनुच्छेद चौदह है। और धर्म, वंश, जाति, लिंग या फिर जन्म स्थान के आधार पर जो जिस इसके संबंध में दिया हुआ है वो अनुच्छेद पंद्रह में दिया हुआ है। और अनुच्छेद सोलह की बात करें तो अनुच्छेद सोलह में सार्वजनिक रोजगार के मामले यानी कि जो जो भी रोजगार है इसके मामले में अवसर की समानता भी दी दी हुई है। और नेक्स्ट है अनुच्छेद सत्रह, ये अस्पृश्यता के उन्मूलन से संबंधित है। और अनुच्छेद अठारह में उपाधियों का अनंत है वो दिया हुआ है। फ्रेंड्स, इसे आप याद रखें, एग्जाम की दृष्टि से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि हर एक हर एक एग्जाम में संविधान के अनुच्छेद से क्वेश्चन है वो पूछ लिया जाता है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you, have a nice day watching this video.